Hello student, welcome my YouTube channel learn and teach में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे centrifugal pump के बारे में कि आखिर में centrifugal pump kya hota hai, इसका यूज के बारे में, इसका यूज कहाँ पर करते हैं, इसके टाइप के बारे में, इसके कितने टाइप होते हैं, इसका कंस्ट्रक्शन आखिर में कैसे बना होता है, कौन कौन पार्ट के क्या क्या नाम होते हैं, और फाइनली जानेंगे इसका वर्किंग के बारे में, आखिर में ये कैसे काम करता है, वो भी Animation के साथ। स्टूडेंट अगर चैनल में नए आए हुए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाइए और अपने दोस्तों से जरूर वीडियो शेयर कीजिए अगर ये टॉपिक समझ आते हैं तो। चलिए स्टूडेंट, सबसे पहले समझते हैं कि आखिर में centrifugal pump kya hota hai. लेकिन इससे पहले आपको समझना होगा कि आखिर में पंप किसे कहते हैं। पंप एक तरह का मैकेनिकल डिवाइस होता है जो कोई भी लिक्विड को, कोई भी फ्लूइड को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाने का काम करता है, वही हाई वेलोसिटी के साथ, हाई प्रेशर के साथ, ठीक है। अब समझते हैं कि आखिर में centrifugal pump किसे कहते हैं, ठीक है। सेंट्रीफ्यूगल जो पंप होता है ये पंप का ही टाइप होता है, ठीक है। इसके अंदर क्या होती है, एक तरह का सेंट्रीफ्यूगल यहाँ पर फोर्स लगती है। फोर्स लगने के बाद यहाँ क्या काम करती है कि लिक्विड को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करती है काफ़ी हाई प्रेशर के साथ। इसी कारण इसे एक तरह का centrifugal pump कहा जाता है, ठीक है। चलिए थोड़ा इसे हम लोग एक्सप्लेनेशन साथ समझ लेते हैं। देख सकते हैं लिख के मैंने बताया, लिखी हुई क्या है कि centrifugal pump is a mechanical device, it is a type of pump. Means कहने का मतलब है जो सेंट्रीफ्यूगल जो पंप होता है मैकेनिकल डिवाइस होता है और एक तरह का ये पंप का टाइप होता है, ठीक है। नीचे के पॉइंट में देख सकते हैं लिखी हुई क्या है कि centrifugal pump are use to transport fluid by the conversion of mechanical energy into pressure energy of the fluid flow. मतलब कहने का मतलब क्या है कि आखिर में जो सेंट्रीफ्यूगल जो पंप होता है खास तौर पर कहाँ पर उपयोग किया जाता है, किस लिए उपयोग किया जाता है, तो लिक्विड को ट्रांसपोर्ट करने के लिए एक जगह से दूसरी जगह यहाँ पर ट्रांसपोर्ट करने के लिए, अब हाई वेलोसिटी के साथ, हाई प्रेशर के साथ यहाँ पे एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करने के लिए centrifugal pump का उपयोग किया जाता है। और ये जो लिक्विड को एक जगह से दूसरी जगह आखिर में जो लिक्विड को कैसे ट्रांसफर करती है, ये क्या काम करती है, मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करके उसे प्रेशर एनर्जी में कन्वर्ट कर देती है, तब जाकर लिक्विड एक स्थान से दूसरी जगह यहाँ पे फ्लो होने लगती है, ठीक है। मतलब ये मैकेनिकल एनर्जी कहने का मतलब है कि लिक्विड को यहाँ पे रोटेशन कराते हुए उसे हाई प्रेशर के साथ कन्वर्ट कर देती है, ठीक है। लिक्विड को यहाँ पे खूब यहाँ पर रोटेशन कराती है, घुमाती है, उसके बाद प्रेशर एनर्जी में कन्वर्ट कर देती है और डिस्चार्ज कर देती है, ठीक है। और वहाँ पे जो लिक्विड को जो फोर्स लगती है, एक तरह का सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगती है, इसी कारण इसे एक तरह का centrifugal pump कहा जाता है। इसके यहाँ नीचे के पॉइंट में देख सकते हैं लिखी हुई क्या है कि the rotational energy typically come from a electric motor. मतलब कहने का मतलब है कि ये जो सेंट्रीफ्यूगल जो पंप होती है इसमें जो एक तो घूर्ण शक्ति कहाँ से आती है, घूर्ण ऊर्जा कहाँ से आती है, घूमने वाली जो रोटेशनल एनर्जी कैसे मिलती है इसे, इसे एक तरह का इलेक्ट्रिकल मोटर से मिलती है। यहाँ पे एक इलेक्ट्रिक मोटर का उपयोग किया जाता है, उसी के सहयोग से ये रोटेशन करती है। जब रोटेशन करती है तो उसे क्या काम करती है, मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देती है और मैकेनिकल एनर्जी यहाँ जो हमारा लिक्विड को प्रेशर एनर्जी में कन्वर्ट करके डिस्चार्ज कर देती है, ठीक है। अगर इसका यूजेज की अगर बात करते हैं तो इसका खास तौर पर यूज यहाँ पे कहीं भी वाटर को पंपिंग करने के लिए, कोई भी सोलवेंट को पंपिंग करने के लिए, ऑर्गेनिक यहाँ पे कोई भी ऑयल है, एसिड है, तो इस जगह पर उपयोग किया जाता है। इसका उपयोग यहाँ पे इंडस्ट्री में भी किया जाता है, एग्रीकल्चर में भी उपयोग किया जाता है इसका, ठीक है, खेती बाड़ी में, और डोमेस्टिक एप्लीकेशन के लिए भी इसका centrifugal pump का उपयोग करते हैं, ठीक है। अगर इसका टाइप की अगर बात करते हैं तो इसके मुख्य रूप से तीन टाइप होते हैं, single stage centrifugal pump, double stage centrifugal pump और मल्टी स्टेज centrifugal pump, ठीक है। मैंने तीनों को ऊपर अलग अलग टाइप के वीडियो बना चुके हैं, आपको यहाँ डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा या फिर मेरे चैनल को विजिट कर सकते हैं, ठीक है। अब समझते हैं इसका क्या कंस्ट्रक्शन के बारे में कि आखिर में centrifugal pump कैसे बना होता है। देखिए सबसे पहले क्या होती है, यहाँ पे एक तरह का यहाँ पे केसिंग का उपयोग किया जाता है जिसे एक तरह का वोल्यूट केसिंग बोलेंगे, ठीक है। इसमें क्या होती है कि बहुत ज़्यादा अंदर में एक तरह का वेजल की तरह यहाँ पे एक यहाँ पे स्थान बनी होती है, तो इसी कारण इसे एक तरह का वोल्यूट केसिंग बोलेंगे, ठीक है। यहाँ पे ये कास्ट आयरन मटेरियल्स की बनी होती है, ठीक है। अब क्या होती है कि यहाँ जो वोल्यूट जो केसिंग होती है, ऊपर वाली जो पार्ट होते हैं इसको क्या बोलते हैं, एक तरह का डिस्चार्ज पोर्ट बोल सकते हैं या फिर इसे डिस्चार्ज बोल सकते हैं या आउटलेट बोल सकते हैं, ठीक है। अब क्या होती है, इसके अंदर एक इम्पेलर का उपयोग किया जाता है जो ये जब रोटेशन करती है तो लिक्विड के अंदर यहाँ पे क्या काम करती है, लिक्विड को सक करती है और जो हमारा जो centrifugal pump के अंदर सक्शन पैदा करने का काम करती है, ठीक है। तो इसके अंदर एक तरह का इम्पेलर का उपयोग किया जाता है, ये चीज को यहाँ पे इम्पेलर बोलेंगे। अब क्या होती है, इम्पेलर के जस्ट उभरे हुए भाग को क्या बोलते हैं, इम्पेलर वेन बोलते हैं। देख सकते हैं ये चीज को इम्पेलर वेन बोलेंगे, ठीक है। अब क्या होती है, इम्पेलर वेन के जस्ट बीच में एक यहाँ पे एक छोटी सी यहाँ पे आई बनी होती है, ये आई को क्या बोलते हैं, सक्शन आई बोलते हैं, जहाँ पे सक्शन पाइप फिट होती है। इसी के अंदर यहाँ पे कोई भी लिक्विड को जब सक करती है तो इसी के अंदर से अंदर की ओर जाती है, ठीक है। अब क्या होती है, आखिर में हमारा जो इम्पेलर है कैसे रोटेशन करता है, तो यहाँ पे एक तरह का ड्राइव शाफ्ट का उपयोग किया जाता है जो है इलेक्ट्रिकल मोटर साथ कनेक्ट होती है। देख सकते हैं यहाँ पे इलेक्ट्रिकल मोटर भी उपयोग किया जाता है, ठीक है। अब क्या होती है, ये जो हमारा जो जो वोल्यूट जो केसिंग है, जो हमारा सेंट्रीफ्यूगल जो पंप है, इसे अपनी जगह स्थिर रखने के लिए एक जगह सपोर्ट का उपयोग किया जाता है, जिसे एक तरह का लेग बोलते हैं, ये चीज को लेग बोलेंगे, ठीक है। तो इस तरह से इसकी पूरी कंस्ट्रक्शन हो जाती है centrifugal pump की, ठीक है। अब समझते हैं इसका वर्किंग के बारे में, आखिर में centrifugal pump कैसे यहाँ पर वर्क करता है, आखिर में किस तरह से एक जगह लिक्विड को यहाँ पर लेने के बाद दूसरी जगह ट्रांसफर कर देता है। देखिए सबसे पहले क्या होती है, ये जो सक्शन आई है तो सक्शन आई को यहाँ पे कनेक्ट करते हैं एक पाइप को, जिसे एक तरह का क्या बोलते हैं, सक्शन पाइप बोलेंगे। और सक्शन पाइप को उस जगह पर डाल देंगे, जैसे कि कोई तालाब है वहाँ पर डाल देंगे जहाँ से हमें कोई भी लिक्विड को सक करनी है, ठीक है। अब क्या करेंगे, दूसरी एक और पाइप फिट करेंगे, डिस्चार्ज पोर्ट की जगह फिट करेंगे डिस्चार्ज पाइप को, ठीक है, जहाँ पर हमें लिक्विड को ट्रांसफर करनी है, ठीक है। देख सकते हैं कैसे हम इसमें कनेक्ट कर दिए। अब क्या होती है कि इसके अंदर प्राइमिंग की जाती है। प्राइमिंग में कहने का मतलब क्या है कि इसके अंदर से जो भी यहाँ पे एयर है उसे निकाली जाती है, ठीक है, इसे स्टार्ट करने से पहले, ठीक है, तभी जाके ये आखिर में सक्शन यहाँ पैदा करेगी और लिक्विड को एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसफर करेगी। अब क्या करेंगे कि इसके अंदर यहाँ पे एयर को निकालने के लिए, मीन्स प्राइमिंग करने के लिए इसके अंदर हम लोग जो डिस्चार्ज जो यहाँ पर पाइप है इसके अंदर क्या काम करेंगे कि लिक्विड को भर देंगे एक सौ दो बाल्टी, ठीक है, एक सौ दो बाल्टी जैसे ही भर देंगे, मतलब कहने का मतलब है डिस्चार्ज पाइप के ऊपर तक यहाँ पे भर देंगे, ठीक है। देख सकते हैं कैसे इसमें भर दिया। अब भरने के बाद क्या काम करेंगे, जैसे इलेक्ट्रिकल मोटर को यहाँ पे क्या काम करेंगे, इसे जैसे ही हम ऑन करेंगे, जैसे ही हम इसे ऑन करेंगे तो क्या काम करेगी ये कि यहाँ इलेक्ट्रिकल मोटर यहाँ रोटेशन करेगी और इलेक्ट्रिकल मोटर यहाँ पर कनेक्ट की गई है हमारा ड्राइव के शाफ्ट के साथ और ड्राइव शाफ्ट और जो कनेक्ट की गई है हमारा इम्पेलर और इम्पेलर वेन के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ये रोटेशन करने लगी। देख सकते हैं किस तरह से हमारा इम्पेलर और इम्पेलर वेन यहाँ पे एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेशन कर रही है, क्योंकि ड्राइव साथ साथ ये भी कनेक्ट है और इलेक्ट्रिकल मोटर यहाँ पर रोटेशन कर रही है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या काम करती है, जैसे ये रोटेशन करेगी तो सक्शन आई में हमारा क्या होती है, सक्शन पैदा करने लगेगी और सक्शन आई में जैसे यहाँ सक्शन पैदा होगी तो इसके साथ जो कनेक्ट की है सक्शन पाइप, तो उसके अंदर भी सक्शन पैदा होगी और सक्शन पैदा होने के बाद क्या काम करेगी, ये यहाँ पे जो भी तालाब के अंदर जो लिक्विड है उसे सक कर लेगी और ये, ये क्या काम करेगी, इम्पेलर में यहाँ रोटेशन कराते हुए यहाँ पे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगाते हुए लिक्विड को यहाँ पे, यहाँ पे प्रेशर के साथ यहाँ पे हमारे आउटलेट पाइप के सहयोग से यहाँ पे डिस्चार्ज कर देगी, ठीक है। तो इस तरह से कुछ ऐसा वर्क करता है, इस तरह से हाई प्रेशर यहाँ पर सक करता है हमारा सक्शन आई के सहयोग से, सक्शन पाइप के सहयोग से और उसके बाद डिस्चार्ज पाइप के सहयोग से यहाँ पे डिस्चार्ज कर देती है जहाँ हमें लिक्विड को चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से centrifugal pump यहाँ पर वर्क करता है, यहाँ पे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगाती है हमारे लिक्विड में और हाई प्रेशर के साथ यहाँ पे लिक्विड को डिस्चार्ज करती है, ठीक है। मुझे आशा है कि आप centrifugal pump के बारे में बढ़िया तरीके से समझ में आ चुका होगा। तो वीडियो देखने का thank you. Channel में नए आए हुए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाइए और अपने दोस्तों के साथ जरूर वीडियो को शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।